इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि iphone में जो Background App Refrsh का जो सेटिंग होता है उसे आप कैसे On करेंगे, कैसे इनेबल करेंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो देखिए, इसको करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको सेटिंग्स में चले जाना है और सेटिंग्स में जाने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको मिल जाता है जनरल का ऑप्शन। तो आप जैसे जनरल पे जाएंगे तो जनरल पे जाने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है Background App Refrsh। तो इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो ऊपर आपको दिखाई देता है Background App Refrsh, तो इस पे आप क्लिक करेंगे। इस पे जैसे क्लिक करेंगे और इसके बाद इसको ऑफ On का जो ये है ऑफ है, तो इसको हमें क्या करना होता है, On करना होता है। तो फिर हम कैसे On करेंगे, बैकग्राउंड यहाँ पे हम क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पे, यहाँ पे कुछ भी हमें सेटिंग्स हमें दिखाई नहीं दे रहा, तो यहाँ पे हम इस पे क्लिक करते हैं तो इस पे भी कुछ हमें नहीं दे रहा है। तो फिर हम करेंगे कैसे, यहाँ पे तो कुछ आ ही नहीं रहा है। तो फिर चलिए हम देखते हैं कैसे करना है। जैसे फेसबुक है, सबसे नीचे अगर हम जाते हैं यहाँ पे allow apps refresh to contact when wifi और मोबाइल नेटवर्क बैकग्राउंड, तो हम इसको वाईफाई पे आ, करते हैं और वाईफाई पे जैसे सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे हमारी जो बैकग्राउंड का रिफ्रेश का जो ऑप्शन है यहाँ पे इनेबल हो जाती है। तो यही इसका तरीका है और यही इसका प्रोसेस है। तो अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।